नमस्कार आप देख रहे हैं कबर जोगत हमारी सरकार ने रिकॉर्ड तोड़ गे हूँ खरिदारी की है कृष्वि मंत्री सूर प्रताप साही गोरकपुर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने को लगभग पूरी तरीके से नियंत्रण में कर लिया है तीसरी लहर के मदे नजर सभी जेलों में पच्चास आईसीओ बेट बच्चों के लिया रिक्षित करने के निर्देश जारी कर दिये गया है रिकॉर्ड तोड लोगों का टेस्टिंग उत्तर प्रदेश में हुआ है लोगों को जून जुलाई और अगस्त माह तक निशुर खादान वित्रण का लक्ष रखा गया है प्रदेश में कोरोना के रिकवरी रेट 98 प्रतेशत हो चुकी है प्रदेश में गेहू खरिदारी का लक्ष 15 तारीक तक पूरा कर लिया जाएगा अनुमान है कि लक्ष से ज्यादा की खरिदारी हो जाएगी इसके लिए सभी अधिकार्यों को निर्देशित कर दिया गया है कि किसानों को कहीं से भी कोई दिक्कत ना होने पाए खरिदारी के बाद किसानों का भुक्तान में किया जा रहा है उतर प्रदेश के कृष्री मंत्री सूर्प्रताप साही गोरफपूर आये हुए थे जहां उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारी सरकार ने साथ कुना ज्यादा खरिदारी हमारी सरकार ने हुई है। से 15 तारीक तक पूरा कर लिया जाएगा और अनुमान है कि लक्ष से अधिक की खारिदारी भी हो पाएगी उन्होंने वैस्विक महमारी को ले करके कहा है कि प्रदेश में 3,10,000 से ज्यादा संक्रम मरीज थे लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के अतक प्रयासी हां आक गया है लगबग 25 प्रतिशत आबादी का कोविट-19 जाच हो चुका है लगबग 1,78,000,000 लोगों को करोना का पहला डोज दिया जा चुका है और 37,100,000,000 लोगों को दूसरा डोज लिल लगाना बाकी है कोरोना की तीसरी लहर के मद्दे नजर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने सराहनी अकारे करते हुए सभी जिलों में 50 ICO बेड आरक्षित करने के निर्देश भी दिये हैं साथ ही जुले के प्रतिनिधियों से आगरह किया गया है कि आपने छेत्र के वह किसी भी CXC, PHC को गोद ले हमारी सरकार ने निशुल्क राशन योजिना की शुरुआत की है जो जून जुलाई अगस्त में काट धारकों को निशुल्क विद्रन किया जाएगा सरकार के मंत्री मंदल मंदल में फिर बदल को लिये करके उन्होंने कोई भी टिपडि करने से इंकार किया है उन्होंने कहाएकि सरकार में सब कुछ ठीक है कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं है खबर रगत के डिया एलन सिंकिर रिपोर्ट यह आग्रक किया है कि वो अपने छेतर के एक एकरस यसी और प्यसी को गोद लें और जिस पर हमारे जन प्रतिजियों ने काम करना शुरू कर दिया है कार्ण है तीन लाख अठारा हजार तीन करोर अठारा लाख क्याउन हजार चारसो बीस और पात प्यस्पी के कार्ण है चालीस लाख चौड़ानवे अजार पांसो इतनी बड़े तादात में यह जो है वो धन राशन उनको जाकर के वित्रत होगा मुखमंती जी ने सभी कार्ण धारकों को एक करोर संतर लाख से ज्यादा कार्ण धारक हैं उसमें और 14 करोड असी लाख 47 जार 32 यूनिक पड़ते हैं प्रतेक अंत्योदय का धारक और पात्र प्रिहस्पी का धारक को निशूल करास्ट जिसन दिये जाने का फैसला राशी सरकार्ण ने किया है जिसके अंत्रकत जून जुलाई और अगस्त महीने में 24,552 लाख मेट्रिक टन निशूलक खाध्यान का वितरन 20 किरो घ्यों और पंगर किरो चावल राज्य की ओर से किया जाएगा जिसके लिए योगी आजित नाजी के सरकार्ण ने पांसो नवासी करूर रुपए की ब्रोस्ता की है इन्ती महीनों के लिए अभी अभी गोरख गुर में एक लाख मेट्रिक टन का बंडारण और हो सकता है उतने बेर हाउसें हैं और जिलादीकारी को मैंने कहा है कि यह आउशकता पड़े तो और आप जो है वो प्राइवेट सेक्टर के रिक्विजिट करके और उसमें बंडारण करें इसके लिए जिलादीकारी को भी कह दिया गया है और यहां के भी जिलादीकारी को मैंने कहा है कि आप रिक्विजिट कर लीजिए और दे करके और उसमें कि इसी तरा काम चला रहे हैं जैसे मैंने आपको बताया कि पीडियस में अभी कितना मात्रा में जहूं जाक और चाव लिख लेगी इसी जून के महीने में पिछले बार 17 करोर से जादे की धनुलासी जो है वो प्रहान मंत्री फसली भीमा योजना के अंतरगत जो है यहां के किसानों को मिली है गोरभपूर के और गोरभपूर ही नहीं पूरे प्रदेश की जो है वो माननी ये मुखमंधी जी ने अभी तीन दिन पहले वीडियो कान्फरेंसिंग के माजम से सभी जिन आधिकारियों से उन्होंने समिक्षा भी किया और जो 27 जन पर ऐसे होते हैं जो विशेश नुख से बार से प्रवाज़त होते हैं उन सब के लिए काजी होजना बनाए जाने के उन्हों लें दुर्देश की है और वो पिछले दिनों यानि मार्श के पहले ही अनिक बंधों के मरमत का और जहा और राप्की और गुर्रा का जो दौावे का जो बंधे थे उन सारे बंधों पर पहले ही मैं समझता हूं जनवरी फरवरी में ही पैसा दे करके और बटसाथ से बहुत पहले उनको ठिक कर आदे हैं और यही सिति बल्दामपुर्साइग में भी हुई है गोंडा और कि परियागत मात्रा में यूलिया राजी पे पास है और किसी भी प्रकार से किसान को कुई दिक्कत नहीं होगी डीएपी की केमते बैस्वीक वाजार में बढ़ जाने के कारण भारत सरकार ने उस पर अपनी सबसीवी जो पहले 500 रुपए बोरा देती थी बढ़ाकर 700 रुपए लागत की डीएपी होने के बावजूदी अभी भी 1200 रुपए में दी जाएगी और उससे किसानों को पंद्रा हजार चौदा हजार साथ सौपचातर करों रुपए जो पैस्वीक कीमतों को बढ़ाए जाने के कारण भोल्ट पड़ता उसको महारा सरकार ने खुद सान करने के लिए इस सबसीवी को बढ़ा दी है दो जून तर गन्ना मुली के रूप में एक लाग शक्तिस अजार अंठानवे करोड उन्यासी लाग का भुगतान किसानों को किया जा चुका है जो अपरेंगे